India Nepal को oil देता है, उसके बाद भी India में पेट्रोल के prices ज्यादा हैं और नेपाल में पेट्रोल के prices कम हैं। लेकिन ये oil बॉन्ड है क्या और ये कितने सही हैं? क्योंकि पेट्रोल को तो ऐसे देखा जाता है जैसे कि ये अमीर लोगों की चीज़ है, सिर्फ गाड़ी चलाने वालों के लिए। ये उस सेक्टर में देते हैं जहां पे सबसे ज्यादा वोटर्स हैं, एग्रीकल्चर। और ये पेट्रोल जो है ये जीएसटी से इसको बाहर क्यों रखा गया है? जैसे घरों में जब रिश्तेदार आते हैं तो बच्चों को पैसे देके जाते हैं और माँ बाप पीछे से ले लेते हैं, सेम यही चीज गवर्नमेंट भी कर रही है आपके साथ। देखिए, जब पेट्रोल के prices बढ़ते हैं तो चाहे फूड के आइटम हो, ट्रेवल हो, ट्रांसपोर्टेशन हो, हर एक चीज के प्राइस बढ़ते हैं, ओवरऑल महंगाई बढ़ती है। और गवर्नमेंट से जब क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वो एक दूसरे को ब्लेम करते हैं। तो सबसे पहली चीज तो यह है कि क्या गवर्नमेंट के हाथ में सच में ये चीज होती है कि वो पेट्रोल के prices को कम या ज्यादा कर सकें। दूसरी चीज, crude oil जो है वो इंटरनेशनल मार्केट में ऑलमोस्ट सेम प्राइस पे मिलता है, उसके बाद भी हर कंट्री में पेट्रोल के prices अलग अलग क्यों होते हैं? इनफैक्ट India नेपाल को oil देता है, उसके बाद भी India में पेट्रोल के prices ज्यादा हैं और नेपाल में पेट्रोल के prices कम हैं। और ये पेट्रोल जो है ये जीएसटी से इसको बाहर क्यों रखा गया है, ये सारी चीजें डिटेल में discuss करते हैं। देखिए, पेट्रोल पंप पे जो पेट्रोल मिलता है वो डायरेक्ट जमीन से निकाल के आपको नहीं दिया जाता है। पहले crude oil को ढूंढ के सब सरफेस से सरफेस पे लाया जाता है। ये जो crude oil है ये एक रॉ फॉर्म में निकलता है, फिर इस रॉ crude oil को रिफाइनरीज तक पहुंचाया जाता है। इन रिफाइनरीज में crude oil को प्रोसेस करके उसमें से पेट्रोल, डीजल, जेट oil ये सब निकाल के पेट्रोल पंप तक पहुंचाया जाता है। अगर मैं India की बात करूं तो Bharat petroleum, Hindustan petroleum, Indian oil corporation, Reliance, ये सारी कंपनीज इस प्रोसेस में इन्वॉल्व रहती हैं। अब देखिए, प्रोसेस तो बहुत सिंपल है, लेकिन इस पूरे प्रोसेस में एक दिक्कत है। ये जो crude oil है ये हर जगह नहीं मिलता है। जिन कंट्रीज में डिस्कवर हो गया बड़े स्केल पे वो तो खुश है, उनका काम तो चल जाता है, लेकिन जिन कंट्रीज में कम है या डिस्कवर नहीं हुआ है उनको इस crude oil को खरीदना होता है अपनी कंट्री चलाने के लिए। हर कंट्री के पास अपनी रिफाइनरीज होती हैं, जैसे India के पास 23 रिफाइनरीज हैं। इंटरनेशनल मार्केट से crude oil को खरीद के रिफाइनरीज तक लाया जाता है और फिर यहां से पेट्रोल बनता है। देखिए, पेट्रोल से सिर्फ गाड़ियां ही नहीं चलती हैं, हर एक चीज डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रिलेटेड होती है पेट्रोल से। आज दिल्ली और मुंबई में बैठ के आप कश्मीर का सेब खा पा रहे हो, ये भी पेट्रोल की वजह से ही है, क्योंकि पूरा ट्रांसपोर्टेशन प्रोडक्शन का बेस होता है पेट्रोल। महंगाई से लेके जीडीपी हर एक चीज इफेक्ट होती है कंट्री में जब पेट्रोल की कमी होती है। इसलिए इसको दुनिया की बहुत इंपॉर्टेंट कमोडिटी माना जाता है। India में भी crude oil मिलता है लेकिन वो इनफ नहीं है, इसलिए India बहुत बड़े स्केल पे oil इंपोर्ट करता है। और जब India में crude oil आ जाता है उसके बाद Bharat petroleum, Hindustan petroleum, Indian oil corporation, Reliance, इन सब के रिफाइनरीज हैं, ये लोग आप तक पेट्रोल पहुंचा देते हैं। देखिए, crude oil कोई लिमिटेड चीज नहीं है कि बस इतनी बची है उसके बाद खत्म हो जाएगी। Crude oil natural मिलने वाली चीज है और ये जमीन और समुद्र दोनों जगह पे मिलती है। Crude oil को कॉन्टिन्यूसली रिसर्च टीम हर कंट्री की ढूंढती रहती है। बीच बीच में आपको न्यूज भी सुनने को मिलती होगी जब कोई oil फील्ड डिस्कवर होती है। ऑल ओवर वर्ल्ड में मेन तीन प्लेयर हैं जो वर्ल्ड में crude oil बेचते हैं, एक यूएसए, दूसरा रशिया और तीसरा ओपेक। अब ये ओपेक क्या है? देखिए, मिडिल ईस्ट में जितनी भी oil प्रोड्यूसिंग देश हैं इन्होंने अपना एक एसोसिएशन बना लिया जिसका नाम है ओपेक। ओपेक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है ऑल ओवर द वर्ल्ड में वर्ल्ड में crude oil के रेट क्या होंगे ये तक इनके हाथ में होता है। अब आप कहोगे कि इनके हाथ में प्राइस कैसे होते हैं? देखिए, जिस तरीके से India में होर्डिंग या फिर आर्टिफिशियल शॉर्टेज कर दी जाती है प्याज या फिर बाकी चीज़ों की और रेट बढ़ा दिए जाते हैं, कुछ इसी तरीके से इंटरनेशनल मार्केट में भी ओपेक देश यही करते हैं। ये लोग मीटिंग करते हैं और oil का जो प्रोडक्शन होता है वो कम या ज़्यादा कर देते हैं डिमांड देख के। अब डिमांड ज़्यादा होती है, सप्लाई कम होती है तो प्राइस बढ़ जाते हैं। इसलिए आपने देखा होगा जिन कंट्रीज में crude oil की शॉर्टेज होती है वो electric व्हीकल की ज़्यादा वकालत करती हैं। और अगर आपको कभी भी oil ट्रैक करना है तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप ओपेक को ट्रैक करें। अब मान लीजिए आपको कोई मोबाइल खरीदना है तो वही गिनी चुनी कंपनीज हैं, उनमें से जाके आप मोबाइल खरीद लेते हो। लेकिन ऑपरेटिंग सिस्टम या तो आपके मोबाइल में आईओएस होगा या फिर एंड्रॉइड होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम और भी हैं, जैसे कि उबंटू टच है, टाइजन है, बट आप देखोगे यही दो ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे मोबाइल में होते हैं। ठीक इसी तरीके से इंटरनेशनल मार्केट में जब आपको oil खरीदना होता है तो दो मेन बेंचमार्क्स हैं। एक है WTI, West Texas Intermediate, और दूसरा है Brent. और भी बेंचमार्क्स हैं लेकिन ये दोनों मेन हैं। जैसे आईओएस और एंड्रॉइड काम सेम करते हैं लेकिन होते अलग अलग हैं। ठीक इसी तरीके से Brent और WTI में भी फर्क होता है लेकिन काम दोनों सेम करते हैं। WTI के crude oil में API gravity ज्यादा होता है, मतलब कि कितना हल्का तेल है, पानी पे अगर उसको डालेंगे तो कितना फ्लोट करेगा। WTI में सल्फर भी कम होता है Brent के कंपैरेटिवली। सल्फर ज्यादा होने पे रिफाइनरीज को पेट्रोल बनाने में ज्यादा टाइम और पैसा लगता है, तो आप कंपेयर करेंगे तो WTI जो crude oil है वो Brent के कंपैरेटिवली थोड़ा अच्छा है, लेकिन Brent पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में चलता है क्योंकि ये थोड़ा सा सस्ता है। India भी Brent ही यूज करता है। आप कभी पेट्रोल भरवाने गए होंगे तो वहां पे भी आपने लिखा हुआ देखा होगा API gravity, sulphur content, ये सारी चीजें वहां लिखी होती हैं। इंटरनेशनल मार्केट में बैरल के हिसाब से crude oil मिलता है। एक बैरल में 159 लीटर के करीब oil होता है। अभी अगर करंटली देखें तो 104 डॉलर पर बैरल का रेट चल रहा है। अब ये सारी चीजें मैं आपको बता क्यों रहा हूं, ये सब चीजें मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि पेट्रोल के प्राइस जब अगली बार बढ़े तो आपको ये पता चल सके कि इंटरनेशनल मार्केट की वजह से petrol price बढ़े या फिर इंटरनल पॉलिटिक्स की वजह से प्राइस बढ़े। मैं आपको दिल्ली के अंदर जो petrol price का ब्रेकअप है वो दिखाता हूं। इसमें ये जो बेस प्राइस लिखा है 29.34 रुपीज, ये वो बेस प्राइस है जो India के अंदर कंपनीज Refinery में प्रोसेस करके फाइनल प्रोडक्ट बनाने के बाद पेट्रोल का जो प्राइस सेट करती हैं। इसके बाद इसमें जो 0.37 फ्रेट प्राइस लिखे हैं, इसका मतलब कि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जो इस पेट्रोल को डिस्ट्रीब्यूशन करने में आती है पेट्रोल पंप तक। इसके बाद ये सबसे इंटरेस्टिंग चीज है एक्साइज ड्यूटी 32.98 रुपीज सबसे ज्यादा है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने टैक्स लगाया है। इसके बाद 3.69 रुपीज जो इसमें मेंशन है ये डीलर का कमीशन है। ये सारा प्रोसेस करने के बाद 3.69 रुपीज पर लीटर पे वो कमाता है। और ये जो वैट है 19.92, ये स्टेट गवर्नमेंट ने टैक्स लगाया है। ये सब लगाने के बाद जो पेट्रोल 29.34 रुपीस का था आपके पास आते आते 86.3 रुपीस का हो जाता है। India all over world में सबसे ज्यादा टैक्स लगाता है पेट्रोल पे। यही रीजन है कि जिन कंट्रीज को हम पेट्रोल खुद देते हैं उन कंट्रीज के अंदर पेट्रोल India से ज्यादा सस्ता होता है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि हर कंट्री का हिसाब अलग होता है, India की नीड्स अलग हैं, यहाँ पे फाइनेंशियल एक्सपर्ट जो बैठे हैं उन्होंने जो टैक्स लगाए होंगे वो सोच समझ के ही लगाए होंगे। तो देखिए ऐसा नहीं है, एक्साइज ड्यूटी और वैट टैक्स को लेकर India के अंदर बहुत ज्यादा इशू, इतनी गाली खा रहे हैं petrol prices को लेके, ये टैक्स कम करके पेट्रोल के प्राइसेस कम क्यों नहीं कर देते? अल्टीमेटली इनको वोट ही तो चाहिए।
देखिए, इतने टाइम से ये लोग देश चला रहे हैं, इनको हमसे ज्यादा अच्छे से पता है कि India के अंदर वोट कैसे ड्राइव होते हैं। अभी टैक्स ना कम होने के पीछे गलती सारी की सारी हमारी है। India में जो फ्री में चीज मिलने का क्रेज है बहुत ही ज्यादा है। आपको बहुत अच्छे से याद होगा, अभी भी अगर आपसे मैं पूछूं कि किस गवर्नमेंट ने फ्री में बिजली दी है, किस गवर्नमेंट ने लैपटॉप दिए हैं, गैस सब्सिडी में दी है, किसने लोन माफ किए हैं, बहुत अच्छे से आपको पता होगा। क्या आपको यह पता है कि किस स्टेट ने वैट के टैक्स माफ कर दिए ताकि पेट्रोल के प्राइस डाउन रहे और इन्फ्लेशन ना बढ़े? अब मैं स्टेट का नाम नहीं लूंगा वरना किसी ना किसी पॉलिटिकल ग्रुप में बांट दिया जाऊंगा, लेकिन एक गूगल सर्च से आपको पता चल जाएगा। अब एक चीज ध्यान से देखिएगा, मान लीजिए आपके घर का जो बिजली का बिल है वो सौ रुपए आ रहा है। अब किसी गवर्नमेंट ने उसको माफ करके पचास रुपए कर दिया, आप बहुत खुश हो गए, लेकिन वैट उतना ही ले रहा है वो, तो उससे इन्फ्लेशन तो बढ़ ही रहा है। आप बहुत खुश हो गए कि सौ रुपए की जगह हमारा बिजली का बिल जो है वो पचास रुपए हो गया है, लेकिन जब आप घर से निकल के टॉफी, आटा, चावल, दाल, सब्जी ये सब खरीद रहे हैं तो हर किसी में किसी में पचास रुपए ज्यादा हो रहा है, एक रुपए ज्यादा हो रहा है इन्फ्लेशन की वजह से, महंगाई की वजह से। तो बात तो घूम फिर के वही हो गई ना। जैसे घरों में जब रिश्तेदार आते हैं तो बच्चों को पैसे देके जाते हैं और माँ बाप पीछे से ले लेते हैं, सेम यही चीज गवर्नमेंट भी कर रही है आपके साथ। एक तरफ आपको फ्री में चीजें पकड़ा रही है, दूसरी तरफ महंगाई करके आपकी जेब ढीली कर दे रही है। तो बात घूम फिर के वही हो जा रही है। ये चीज गवर्नमेंट बहुत अच्छे से समझती है कि अगर वो वैट कम कर देगी, टैक्स कम कर देगी, तो उसका कोई महिमा मंडन नहीं होगा। महिमा मंडन होता है फ्री की चीजें बांटने में। तो गवर्नमेंट भी वही करती है जो आपको चाहिए। आपने देखा होगा कि पार्लियामेंट में हर पार्टी हल्ला कर रही है कि पेट्रोल के प्राइस कम करिए, आए दिन बयान आ रहे हैं, लेकिन वही पार्टी अपनी रूलिंग स्टेट में वैट का एक रुपया कम नहीं कर रही है। सौ रुपए के पेट्रोल में लगभग सेवेंटी परसेंट का टैक्स लगा दे रहे हैं। देखिए, पॉइंट ये नहीं है कि गवर्नमेंट को रेवेन्यू जनरेट नहीं करना चाहिए, पॉइंट ये है कि एक तरफ आप जरूरत से ज्यादा टैक्स इंपोज कर रहे हो, पेट्रोल के प्राइसेस आसमान छू रहे हैं, और वहीं सेम टाइम पे आप वोटर्स को फ्री में चीजें बांट रहे हो। लैपटॉप मिलने से कुछ नहीं होगा, जॉब मिलने से होगा, लोन माफ करने से कुछ नहीं होगा, इन्फ्लेशन कंट्रोल करने से होगा। हमारे देश का रिकॉर्ड है कि फ्री की चीजें जिसको भी मिली हैं उसका कभी भला नहीं हुआ है। आप सोच के देखिए, नेता सबसे ज्यादा फ्री की चीजें किस सेक्टर में देते होंगे? ये उस सेक्टर में देते हैं जहां पे सबसे ज्यादा वोटर्स हैं। एग्रीकल्चर, 60% लोग एग्रीकल्चर से डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एसोसिएटेड हैं। इसलिए आप देखोगे सबसे ज्यादा फ्री की चीजें किसानों के लिए लेके आते हैं। अगर फ्री का फॉर्मूला काम कर रहा होता तो किसानों का ये हाल नहीं होता जो आज की डेट में है। इतने सारे फ्रीबीज देने के बाद भी किसानों का कुछ नहीं हुआ, वो आज भी सुसाइड कर रहे हैं। देखिए, पेट्रोल हो गया, अल्कोहल, तंबाकू, इन सारी चीजों पर गवर्नमेंट रातों रात 20 से 25% टैक्स बढ़ा दे, कोई दिक्कत नहीं होगी गवर्नमेंट को। इन सारी चीजों को लेके कोई रोड पे नहीं आएगा, कोई धरना नहीं देगा, क्योंकि पेट्रोल को तो ऐसे देखा जाता है जैसे कि ये अमीर लोगों की चीजें हैं, सिर्फ गाड़ी चलाने वालों के लिए, जबकि एक्चुअल में ऐसा है कि ये सबके लिए है। इससे हर एक चीज इफेक्ट होती है। सेम चीज अल्कोहल के केस में भी, आप बहुत ज्यादा करोगे, आप ड्रिंक करते टाइम एक दो गाली दे दोगे, आप रोड पे धरना देने नहीं पहुंच जाओगे, आपके घर वाले भी कहेंगे भैया किस रैली में जा रहा है। इस चीज को गवर्नमेंट ने फिगर आउट कर लिया, इसलिए वो फ्री की चीजों के लिए बजट बनाती है और इन चीजों पर टैक्स बढ़ाती है। चलो अल्कोहल और टोबैको का आप मान सकते हो, लेकिन पेट्रोल से बहुत सारी चीजें इफेक्ट होती हैं। जब इंटरनेशनल मार्केट में crude oil के प्राइसेस बढ़ जाते हैं तो तुरंत पेट्रोल के प्राइस बढ़ा देते हैं, लेकिन जब कम होते हैं तो ये पेट्रोल के प्राइस कम नहीं करते हैं। और ये चीज मैं हवा में नहीं कर रहा हूँ, कुछ डेटा मैं आपको दिखाता हूँ। मई 2014 में पेट्रोल का जो बेस प्राइस था वो 47.12 रुपीज पर लीटर था।
एक्साइज और वैट टैक्स लगा के हम लोग 71.41 रुपीस में खरीदते थे। अभी फरवरी 2021 में इंटरनेशनल oil price 29.34 रुपीस हुए थे। तो प्राइस तो कम होने चाहिए थे पेट्रोल के, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उस समय पेट्रोल का प्राइस और बढ़ गया, 86.30 रुपीस हो गया। गवर्नमेंट ने प्राइस कम करने की बजाय टैक्स और बढ़ा दिया और ओवरऑल पेट्रोल का प्राइस बढ़ा दिया। और ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक पार्टी कर रही है, ये दोनों पार्टियों ने किया। जो एक्साइज ड्यूटी होती है उसमें रूलिंग पार्टी खेलती है और जो ऑपोजिशन होता है वो स्टेट के वैट टैक्स में खेलता है। काम दोनों एक ही करते हैं। ये जो ग्राफ आपके सामने दिख रहा है, इसमें जो रेड वाला पार्ट है, स्टेट ने कैसे टैक्सेस बढ़ाए हैं वो दिखाया जा रहा है इसमें, और येलो वाला जो पार्ट है सेंटर ने कैसे टैक्सेस बढ़ाए हैं वो दिखाया जा रहा है। स्टेट टैक्सेस 18% से सीधे 23% हो गए और सेंटर ने जो टैक्सेस बढ़ाए वो 17% से सीधे 37% कर दिए। सिर्फ इस पर्टिकुलर टाइम पे गवर्नमेंट ने अपना रेवेन्यू 75% से भी ज्यादा करा। देखिए, जब डेटा दिखाते हैं तो उसमें ईयर देख के लोग अपनी अपनी पार्टी को सपोर्ट करने लगते हैं। तो 2014 से पहले का डेटा भी मैं दिखा देता हूं, 2012 की भी रिपोर्ट देख लो आप, उस टाइम पे भी सेम यही चीज हुई थी। बेस प्राइस पे टैक्स लगा लगा के कई बार पेट्रोल के दाम बढ़ाए गए। इनफैक्ट दो साल में तेरह तेरह बार प्राइस बढ़ाए गए। अभी गवर्नमेंट से जब क्वेश्चन किया गया कि आप इतना टैक्स क्यों बढ़ा रहे हो अचानक से, आप धीरे धीरे करके भी बढ़ा सकते थे, आपने इतना टैक्स बढ़ाया कि 2020 में पार्लियामेंट में बिल पास कराना पड़ा कि जो टैक्स बढ़ाने की लिमिट खत्म हो गई है उसको बिल पास करा के टैक्स की लिमिट बढ़ाई गई। तो गवर्नमेंट ने पहले बोलना स्टार्ट किया कि ये जो ऑयल के प्राइसेस हैं ये ऑयल की कंपनियां डिसाइड करती हैं। तो देखिए, बात ये सही है कि जो बेस प्राइस होता है वो ऑयल की कंपनियां ही डिसाइड करती हैं, लेकिन जो इन पे टैक्स लगता है वो कंप्लीटली गवर्नमेंट के हाथ में होता है। आप ब्रेकअप देखोगे तो ये जो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं वो मार्केट प्राइस के हिसाब से ही रेट सेट कर रही हैं, लेकिन रियल प्रॉब्लम वही है कि ये मन माने टैक्सेस लगाए जा रहे हैं इस पे। लेकिन लोग फिर भी माने नहीं, लोगों ने प्रेशर बनाया कि गवर्नमेंट इतना ज्यादा टैक्स बढ़ा के करना क्या चाहती है। इस पे गवर्नमेंट ने जवाब दिया कि जो हमसे पहले वाली गवर्नमेंट थी यहाँ पे, उसने ऑयल बॉन्ड रिलीज किए थे, उसकी वजह से हमें इस तरीके से टैक्स बढ़ाने पड़ रहे हैं। तो बात तो ये सही कह रहे हैं, लेकिन ये ऑयल बॉन्ड है क्या और ये कितने सही हैं? देखिए, जिस तरीके से अगर आपको कभी पैसे की जरूरत होती है तो आप बैंक से लोन लेते हैं और इंटरेस्ट देते हैं उस अमाउंट पे। ठीक इसी तरीके से जब गवर्नमेंट को पैसे की जरूरत होती है तो वो बॉन्ड रिलीज करती है, फिर लोग उस बॉन्ड को खरीदते हैं, गवर्नमेंट उस पर इंटरेस्ट देती है और एक टाइम के बाद प्रिंसिपल अमाउंट वापस कर देती है। अगर ऑयल के लिए वो बॉन्ड रिलीज हुए हैं तो उसका नाम ऑयल बॉन्ड हो जाता है। जिस तरीके से आज की डेट में oil companies base price decide करती है पेट्रोल का, पहले गवर्नमेंट करती थी। मान लीजिए गवर्नमेंट ने कहा है कि सत्तर रुपीज होना चाहिए पेट्रोल का प्राइस और प्राइस की जो लागत आ रही है वो अस्सी रुपए हो गई है, तो मार्केट की वजह से ये जो डिफरेंस है दस रुपए का, ये गवर्नमेंट देगी एज ए सब्सिडी, लेकिन वो बजट से नहीं देगी, उसका बॉन्ड रिलीज करेगी। ऐसे करके पहले की गवर्नमेंट ने 1.34 लाख करोड़ के बॉन्ड्स रिलीज किए थे, जिसका हर साल 9000 इंटरेस्ट पे करना होता है। तो देखिए, बात तो सही है, लेकिन गवर्नमेंट ने वो पैसे बजट से नहीं दिए बल्कि उसके बॉन्ड रिलीज किए। करंट गवर्नमेंट ने जो 2020-2021 में जो रेवेन्यू कमाया सिर्फ एक साल में, वो है फोर लाख एटीन थाउजेंड करोड़, जो कि पिछले अगर आप बॉन्ड से कंपेयर करोगे तो बहुत ज्यादा है। तो ये जो बात बोली जा रही है पूरी तरीके से सही नहीं है। असल बात यह है कि जो टैक्स बढ़ाया जा रहा है ये सच में ज्यादा है। यही रीजन है कि टैक्स के लालच में पेट्रोल को जीएसटी से बाहर रखा गया है, क्योंकि अगर कोई भी गवर्नमेंट हो, चाहे वो रूलिंग हो चाहे वो अपोजिशन में हो, पेट्रोल अगर जीएसटी में आ जाएगा तो दोनों का नुकसान होगा। इसलिए अपोजिशन भी खाली कड़े शब्दों में निंदा करके चुपचाप रहता है। एक एसबीआई की रिपोर्ट आई थी जिसमें इन्होंने एज्यूम किया था एक एक्सपेरिमेंट के तहत कि अगर पेट्रोल को जीएसटी में डाल दिया जाए तो क्या होगा, जिसमें इन्होंने एक बैरल का रेट सिक्सटी डॉलर माना था और 28 परसेंट जीएसटी के स्लैब में डाला था। ऐसा करके अराउंड जो पेट्रोल के प्राइसेस थे वो सेवेंटी फाइव रुपीज़ तक आ गए थे और सेंट्रल गवर्नमेंट का एक लाख करोड़ का लॉस हुआ था और स्टेट गवर्नमेंट का तीस हज़ार करोड़ का नुकसान हुआ था। और यही रीजन है कि पेट्रोल को जीएसटी में नहीं डाला जाता है। देखिए, टैक्स तो एक चीज़ है, अगर हम पेट्रोल इंफ्रास्ट्रक्चर की भी बात करें तो हम बाकी कंट्रीज से बहुत ज़्यादा पीछे हैं। हमें पेट्रोल की जरूरत तो बहुत है, लेकिन उसके लिए हमने इंफ्रास्ट्रक्चर मेंटेन नहीं किया है। ओपेक कंट्रीज अपने हिसाब से प्राइस ऊपर नीचे करती रहती हैं, मनमानी करती हैं, लेकिन बीच बीच में ऐसी सिचुएशन आती है जब प्राइस काफी नीचे जाते हैं। जैसे अभी कोविड के टाइम पे हुआ था कि crude oil बहुत ही ज्यादा सस्ता हो गया था, तो जो कंट्रीज होती हैं वो स्टोरेज बना के रख लेती हैं ताकि जब ऑयल मार्केट में सस्ता हो तो उसको खरीद के रिजर्व कर लें, ताकि जो पेट्रोल के प्राइजेज हैं उस पर कंट्रोल रख सके। India भी करता है लेकिन उतना नहीं करता, हम काफी पीछे हैं बाकी कंट्रीज के कंपैरेटिवली। हमने भी रिजर्व किया था लेकिन हम बाकी कंट्रीज से काफी पीछे हैं। ट्वेंटी फोर्थ रैंक है India की ऑयल रिजर्व कैपेसिटी में। India में तीन strategic petroleum reserve हैं, उनको 1998 में अटल बिहारी वाजपेयी जी ने प्रपोज किया था और 2005 में मनमोहन सिंह जी ने ओपन किया था। तब से लेके आज तक हमारे पास तीन ही रिजर्व हैं। अच्छी बात यह है कि मोदी जी ने अनाउंस किया कि दो और खोले जाएंगे और काम भी स्टार्ट करा दिया, लेकिन ये काफी टाइम पहले हो जाना चाहिए था। और भी रिजर्व होने चाहिए, ये दो खुलने के बाद भी हम काफी पीछे हैं हमारी नीड के हिसाब से। ये सारी चीजें मैनिफेस्टो में होनी चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये होती नहीं है। फ्री में क्या क्या चीजें हम लोगों को मिलेंगी, ये सारी चीजें मेंशन होती है मैनिफेस्टो में।